बिहार में अचानक लोगों के बैंक खाते में रुपए आने का सलसला जारी है अचानक खाते में मोटी मोटी रखम आने और लोगों के करोड़ पती बनने का खेल जारी है कटिहार का मामला भी चर्चा में था कि अब मुजफर पुर जिले से एक मामला सामने आ गया यहां एक मुज़र्ग के पेंशन के बैंक खातों में 52 करोड रुपे से ज्यादा की राशी आ गई जिसे लेकर इलाके में चर्चा का विशे बना हुआ है इतनी बड़ी राशी का नाम सुनते ही लोग दातों तले उंगली काट रहे हैं और जिनके खाते में राशी आई है वो अपनी खोशी का एजार भी नहीं कर पा रहे है दरसल ये अजीब और गरीब मामला मुजफर जिले कटरा थाना शित्र का है जहां एक वरधा अपने वरधा पेंशन की राशी चेक करवाने के लिए एक निजी सीएसपी संचालक के पास गया जहां सीएसपी संचालक के पास जाते ही उसने अपना आधार काट दिया और अपनी राशी चेक करवाई अंगूठा लगाते ही CSP संचालक कर दंग रह गए आखिर 52 करोड से अधिक राशी खाते में कैसे पहुंची बात धीरे धीरे इलाखे में जंगल के आग की तरह फैलने लगी जब इस मामले की जानकारी लेने को लेकर घटना स्थल पर मीडिया कर्मी पहुंचे तो राम बहादुर शाह ने बताया हम व्रधा पेंशन को लेकर एक नस्दी की CSP संचालक के पास गए जहां CSP संचालक ने बताया कि आपके खाते में 52 करोड से धिक राशी आ चुकी है जिस बात को सुनकर हम हैरान हो गए कि आखर राशी आई कहां से हम खेती किसानी करके जीवन यापन करते हैं और उसी से जीवन होता है सरकार से यही मांग करेंगे कि उस राशी से कुछ हमें भी मुहिया करा दिया जाए जैसे हमारा बुडापा गुजर जाए वहीं इस मामले पर परिजन सुजीत कुमार गुपता का कहना है हमारे पिताजी के खाते में 52 करोड से धिक के राशी आई है खाते में राशी देखकर हम लोग काफी परिशान है कि चाहिछी सरकार से सरकार से चाहिछी कुछ लाब होई के चाहिए ओन भैंग में खाता रालाखा गड़ामी बाएंग केते पैसे रालाखा बावन करोड की नाम है राम भादुर साब क्या चीज के लिए चेक करवाने गया थे वो पैसे के कहें ऐसी जैसे चेक कर ये बिर्दा प्रिश्मारान आई ये तक बिर्दा पेंशन चेक करवाने गया थे क्यतना आगिया एक के बावन करोड काफी खुस हो गया होंगे ना फुस्त है निकला है कि नहीं परिशा नहीं क्या नाम हुआ राम भादुर साब शिंग काफी उसका बर्दा कजने पर और ग Lao Kाणan कमें ये अ हुआ प्रूसर किया है वो मुझे पता नहीं है आगे क्या करेंगे नहीं करेंगे वह आप संजें क्या करथे हैं पापा है मैं two key Kisaan 키 पैसा 2 कि लग रहा है आपंगे तो पैसा 2 पैसाए वार पाश ये देखा जाए पैसा आया है क्या खुशी लग रहा है अपके अंदर इसको देखा जाएगा किस रूप में है नहीं है उसको हम समझेंगे पुन रूप से उसके बाद इस पर विचार करेंगे उसका जो होगा आगे का करवाई के जाएगा परिवार की स्थिति क्या है आपके परिवार की स्थ करते हैं कि यहीं कि देखेंगे और जो मेरा उचित जो बनता है जो दायूत बनता है हम लोगों को मिले हमको क्या नाम हुआ मेरा नम सुजित मर गुपता हुआ कितना खास्त पैसा है राशी एकांट में बावन करोर कुछ उरुप्या कों बैंक में है खाता इनका बैंक और ना ब्रोदरा का बैंक ना यह घर कहा हुआ जो ना मुआ जो अ